इससे पहले आपने इस तरह की Palak pulao की रेसिपी यूट्यूब के ऊपर कभी देखी नहीं होगी। बहुत ही इजी तरीके से मैंने ये Palak pulao बनाया है और बहुत ही कम सामान में बनाए हैं। इसको बड़ों के साथ बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। आप उसको ऐसे खा सकते हैं, सब्जी के साथ खा सकते हैं, दाल के साथ खा सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, Gavran Tadka Recipie में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चले फिर रेसिपी देखते हैं। चले फिर हम आज की रेसिपी शुरू करते हैं। गैस के ऊपर मैंने पैन चढ़ा दिया है। पैन में मैंने दो चम्मच oil डाला है। oil हमारा यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इसमें हम एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरे के साथ हम कुछ इसमें खड़े मसाले यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे मैंने तीन तेज पत्ते लिए हैं, दो छोटे छोटे दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, इसी के साथ एक Chakri full लिया है, चार पांच काली मिर्च और दो चार Long5 ली है। इनको हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। आधा से आधा एक मिनट फ्राई करना है बस। फिर इसमें हम ऐड करेंगे Palak. यहाँ पे मैंने 250 ग्राम Palak अच्छे से धो के कट करके लिया है। Palak के साथ इसमें हम ऐड करेंगे Matar. तो हम Palak और Matar को अच्छे से मसालों के साथ फ्राई कर लेते हैं एक दो मिनट। तो Palak पानी छोड़ता ही रहता है, तो हमें हल्का Palak को फ्राई कर लेना है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे Chawal. तो Chawal यहाँ पे मैंने एक कटोरी अच्छे से धो के लिए है। Chawal को मैंने भिगाया नहीं है, बस धो के लिया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार Namak. तो अब Chawal को हमें Palak के साथ अच्छे से दो तीन मिनट फ्राई कर लेना है मीडियम गैस के ऊपर। इसके अलावा इसमें मैं दूसरे और कोई मसाले ऐड करने वाली नहीं हूँ। सिंपल खड़े मसालों के साथ हम ये pulao बनाएंगे, लेकिन इसकी टेस्ट बहुत ज़्यादा मस्त आएगी, आप देखना बहुत बढ़िया आएगी। तो इसमें आप Chawal मैंने फ्राई किए हैं दो मिनट तक, फिर इसमें मैंने पानी ऐड किया है। एक कटोरी Chawal के लिए दो कटोरी पानी यहाँ पे ऐड किया है। तो हम मीडियम गैस के ऊपर पाँच छः मिनट Chawal को अच्छे से उबाल के लेंगे। तो आप देख सकते हैं Chawal उबलना शुरू हो चुके हैं। तो यह मैंने छः मिनट तक अच्छे से Chawal को उबाल लिया है। अब गैस को पूरी तरह से कम करेंगे और दस बारह मिनट के लिए Chawal हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो बारह मिनट के बाद देखेंगे आप, यहाँ पे हमारे Chawal पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं। तो यह ये हमारे गर्मा गर्म Palak Matar के Chawal खाने के लिए रेडी है। तो आपने कभी इस तरह से Palak Matar का pulao देखा था? कितने सिंपल तरीके से बनाए हैं और खाने में भी उतना ही टेस्टी लगेगा। आप एक बार इस तरह से ज़रूर बना के खाएगा, फिर देखना आपको समझ में आएगा कितना मस्त ये pulao बनता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल सब्सक्राइब किया ना हो तो ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।